Hello students, welcome again. तो देखिए आज के इस वीडियो में अपने करने वाले हैं exercise 1 E of your chapter 1 integers of your book composite mathematics. तो देखिए आपकी लास्ट एक्सरसाइज है, देखते हैं question number first. The temperature of fridge compartment of a refrigerator is set at 8 degree. मतलब देखिए पहले कितना था, 8 degree centigrade. The freezer compartment is set at minus ten degree. मतलब जो फ्रीजर था वो कितने पे था, माइनस टेन डिग्री पे। What is the difference between these temperature settings. मतलब जो डिफरेंस क्या होता है, हमेशा क्या होता है, माइनस। अब यहाँ पे देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, plus eight degree plus ten degree, तो ये हो गया आपका 18 डिग्री सेंटीग्रेड। मतलब जो इनका बीच में जो डिफरेंस है वो कितना है, 18 डिग्री सेंटीग्रेड का है। Question number second, a car moves 17 kilometre north from a point A. देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको फिगर के अंदर, पॉइंट ए से जो है ये नॉर्थ की तरफ गई कितनी, 17 kilometre. Then moves 14 kilometre toward south, मतलब फिर वहाँ से बी से 14 किलोमीटर जो है साउथ की तरफ आ गई along the same road. If the distance towards north is represent by the positive integer. अब देखिए इसी को अगर अपने पॉजिटिव इंटीजर की रिप्रेजेंट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, negative integer. Then how will you represent the distance toward south. मतलब डिस्टेंस टुवर्ड साउथ एक तो आपकी क्या हो जाएगी, negative. By which integer will you represent its final position. मतलब देखिए जो आपको एसी डिस्टेंस है ये फाइंड करनी है, ये कैसे फाइंड करेंगे, देखिए 17 माइनस 14 करने पर ये तो आ गई आपकी 3 किलोमीटर। मतलब इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है, 3 किलोमीटर पे है। और जो आपका दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है क्या आएगा इसका, नेगेटिव इंटीजर। मतलब अगर अपने ए से नॉर्थ की तरफ जाते हैं तो इसे हम शो करेंगे पॉजिटिव इंटीजर से, और नॉर्थ से साउथ की तरफ आते हैं तो इसे नेगेटिव इंटीजर से। क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे, Reena climbs up 5 stairs every second. मतलब जो चढ़ रही है 5 स्टेयर्स इन अ सेकेंड, और जो उतर रही है मतलब climbs down 2 stairs in a second. तो ओवरऑल अगर अपने देखेंगे तो ये क्या कर रही है, देखिए हर 2 सेकेंड के अंदर देखिए plus five and minus two, मतलब दो पाँच जो ऊपर चढ़ रही है और 2 नीचे उतर रही है, मतलब ओवरऑल क्या है, 3 स्टेयर्स। तो यहाँ पर देखिए if 3 stairs in 2 seconds, तो एक स्टेयर कितने में चढ़ेगी, टू बाय थ्री सेकेंड्स में। और आपसे क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा है, सिक्सटी स्टेयर्स, तो क्या करेंगे देखिए sixty multiply by two by three, three से गया ये twenty times, twenty into two, forty seconds आपका क्या आ गया आंसर। देखिए दोबारा देखते हैं, क्लाइम्स अप फाइव स्टेयर्स, मतलब एक सेकंड के अंदर तो ये पांच स्टेयर्स ऊपर चढ़ रही है और दूसरे सेकंड के अंदर दो स्टेयर्स क्या है नीचे उतर रही है। तो ओवरऑल अगर अपने बात करें टू सेकंड्स के अंदर तो ये थ्री स्टेयर्स ऊपर जा रही है। तो उसके बाद अगर अपने बात करें थ्री स्टेयर्स चढ़ती है अगर टू सेकंड में तो वन स्टेयर चढ़ेगी टू बाई थ्री, यहाँ से देखिए थ्री डिवाइड में चला जाएगा। और क्वेश्चन में आपसे पूछा है सिक्सटी स्टेयर्स, तो sixty into two by three, three से गया twenty times, twenty into two हो गया आपका फोर्टी सेकेंड्स, ये आपका हो गया answer. Question number four, start with integer minus eight, minus eight add minus twelve, मतलब यहाँ पर आपको जो है माइनस ट्वेल्व उसमें क्या करना है, ऐड करना है। एंड अब यहाँ पर देखिए इसको सोल्व करते हैं, minus eight minus into plus ये होता है minus, minus eight minus twelve, तो आपका आंसर आ गया माइनस का ट्वेंटी। तो फिर देखेंगे यहाँ पर subtract ten from the result, अब जो रिजल्ट आया मतलब ट्वेंटी में से हम टेन माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा माइनस का thirty. Divide by plus three, मतलब जो रिजल्ट आया उसको क्या करना है, डिवाइड बाय थ्री से, थ्री से डिवाइड करने पर आपका आंसर आ गया minus ten. And multiply the answer by minus two, अब देखिए जो आंसर आया माइनस टेन मल्टीप्लाई करना है माइनस टू से, minus into minus plus ten into two हो गया आपका ट्वेंटी। तो फाइनली जो आपका आंसर आया वो क्या आया, ट्वेंटी। चलिए दोबारा देखते हैं, इंटीजर माइनस एट में से और जो आपको माइनस ट्वेल्व इनको क्या करना था, ऐड, ऐड करने पर आया हमारे पास माइनस ट्वेंटी। माइनस ट्वेंटी जो रिजल्ट था उसमें से हमें सब्ट्रैक्ट करना था टेन को। सब्ट्रैक्ट करने के बाद में देखिए जो हमारे पास आंसर आया वो आया माइनस थर्टी, उस आंसर को डिवाइड करना था थ्री से तो आया माइनस टेन। अब देखिए मल्टीप्लाई करना था माइनस टू से, मल्टीप्लाई करने पर जो आपका आंसर आ गया क्या आ गया, प्लस का twenty. Question number five, Arnav had rupees twenty. अब देखिए आपकी पॉकेट में जितने रुपए होते हैं वो आपके क्या होते हैं, प्लस में होते हैं, मतलब अर्नव के पास कितने रुपीज़ हैं अभी इस समय, twenty rupees. He spent eight rupees on Monday, मतलब स्पेंट मतलब खर्च कर दिया, माइनस कर दिया, तो इसके बाद कितने बचे, rupees twelve. Got five rupees pocket money, अब देखिए पॉकेट मनी इसको मिली जो फाइव रुपीज़, और पहले इसके पास है ट्वेल्व, तो इसके पास टोटल कितने हो गए सेवनटीन। गेव सेवन रुपीज़ लोन, अब देखिए लोन देना मतलब आपकी जेब से पैसे जाते हैं, तो मतलब इसने लोन दिया कितने रुपीज़ का? सेवन का। तो आपके देखिए अवेलेबल उसको क्या क्या हो जाएंगे, seventeen minus seven it means ten. उसके बाद देखिए ate an ice cream of rupees ten, मतलब दस रुपीज़ की उसने क्या खा ली, आइसक्रीम। कितने की थी? रुपीज़ टेन की। तो फिर उसके पास अवेलेबल कितने हो गए, ten minus ten it means अब उसके पास जीरो है। Received a reward of rupees five, अब देखिए फाइव रुपीज़ का रिवार्ड मिला, मतलब उसके पास टोटल हो गए five rupees. From his grandfather and Sunday his friend repays his loan. उसका फ्रेंड ने कितना लोन लिया था, सेवन रुपीज़। तो फाइनली उसके पास जो आंसर आ गया वो क्या आ गया, ट्वेल्व रुपीज़ जो उसके पास थे अवेलेबल हैं संडे को। Question number six, a submarine left the surface of water at the rate of minus two metres per second. At that rate how long would it the submarine to reach minus sixty metres level. अब देखिए माइनस टू जो मीटर है वो जाती है एक सेकंड में, तो देखिए एक मीटर जाएगी वन अपॉन माइनस टू, और आपसे पूछा गया है सिक्सटी, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए माइनस सिक्सटी से, माइनस से माइनस कैंसिल, टू से गया ये थर्टी टाइम, तो आपका आंसर आ गया थर्टी सेकेंड। तो बच्चों अगर वीडियो पसंद आई हो उसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.